सोलन के बाजारों में कोरोना संक्रमण के डर के चलते ग्राहक कम है, लेकिन आवारा पशु लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। बाजारों में आते जाते ये शांत रहने वाले पशु अचानक आक्रामक हो चुके हैं। बाजार से गुजरने वाले लोगों पर ये अचानक ही हमला कर देते हैं, जिसके चलते कई शहरवासी चोटिल भी हो चुके हैं। अब लोग इन्हें देखते ही खौफ खाने लगते हैं। बाजार के लोग इन्हें हटाने का प्रयास करते हैं, लेकिन ये अड़ियल बनकर खड़े रहते हैं, जिस कारण लोग सड़क लांघने में भी संकोच करते हैं। लेकिन जिला प्रशासन इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है और लोग जान जोखिम में डालकर इनके आगे से गुजरने पर मजबूर हैं। शायद किसी बड़ी घटना होने का जिला प्रशासन और नगर परिषद इंतजार कर रहे हैं। सोलन शहरवासियों ने इस बारे में रोष प्रकट करते हुए कहा कि बाजारों में आवारा पशु बहुत ज्यादा हो गए हैं और आने जाने वालों पर अचानक हमला कर देते हैं, जिसके चलते एक व्यक्ति आज भी चोटिल हो चुका है। पहले भी ये कई बार आने जाने वालों पर हमला कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि गांव वासियों ने अपना मतलब निकल जाने पर इन्हें शहरों में छोड़ दिया है। जिला प्रशासन को चाहिए कि वे उन लोगों पर कड़ी कार्रवाई करे जिन्होंने इन्हें सड़कों पर छोड़ दिया है। उन्होंने जिला प्रशासन से गुहार लगाई है कि वे जल्द से जल्द इन्हें गौ सदन में भेजे ताकि किसी बड़ी दुर्घटना को होने से पहले ही टाला जा सके।